मैंने सोचा भूल जाने के लिए कही रही है जगड़ा थोड़ा कैसे सांथ हो जो कह रही हूँ उसको कर दू मैं जैसे ये सब बोली हो तूरंत मैंने कह दिया आप कौन मामला और गंधी हो गया फिर बात बड़े बुजुर्गों तक चली गई इसी तरह से आपस में समझोता हुआ आई घर वो फिर से एक दिन हम दोनों लोग बैठे थे बात कर रहे थे हमने बोला कि मुझे किसी समझदार लड़की चे साधी करनी चाहिए थी वो बोली कि समझदार लड़की तुम चे सदिये न करती और मैं पता नहीं क्या क्या बोल जाता हूँ कि उसी में धगड़ा हो जाता है मैंने कहा कि बेबी यानि कि आपने मुझे साधी किया है और आप समझदार नहीं है बस धगड़ा फिर से शुरूँ मैं सोचा कि फिर से माई के ओई के न जाए मैंने ही गल्ती वल्ती माल लिया उसके बाद साम को बैचे थे हम दोनों लोग बढ़िया प्यार महबत की बात कर रहे थे अचानक मैंने बोला इबेबी जो चोरी करता है वो बाद में बहुत पस्ता आता है तो उन्होंने रोमेंटिक होके कहा कि जो सादी से पहले आपने मेरा दिल और मेरी नीडे चुराई जो क्या फिर मैंने बोल दिया कि मैं कहतो रहा हूँ कि जो चोरी करता है वो बहुत पस्ता आता फिर जगड़ा सुरू अच्छा एक सीरियल आता है तारक मेहता का उल्टा चस्मा उसमें गोकुल धाम सोसाइटिक जितनी महिलाएं है वो सब खुश रहती है पाता है क्यूं याँकि उस सुसाइटि में एक भी स्रास नहीं है अच्छा आज इकल की ये जो बच्चे हैं ना बड़े सरार्ती होते हैं अभी तक मैं बेरोजगार हूँ मैं सोचा कि कोई बिद्याले पकड़ लेता हूँ वही प्राइबेट पढ़ाता हूँ क्योंकि मैं उत्तार प्रदेश से हूँ नौकरी लगना इतना असान तो है नहीं मैं एक स्कूल में गया तो मैंने तीन लड़की और एक लड़की को बुलाया मैंने बोला यह अपना अपना नाम और अपनी अपनी पसंद बताओ तो पहले लड़के ने बोला कि सर मेरा नाम बिनय है मुझको इमर्ती पसंद है तिस दूसरे वाले लड़के से पूछा तो उसने कहा सर मेरा नाम अमित और मुझे भी मर्ती पसंद है मैंने बोला ठीक है उसके बाद तीसरे वाले से पूछा तो उसने कहा सर मेरा नाम अजय है मुझे भी मर्ती पसंद है मैंने बोला रहे वाह वाह तीनों की पसंद तो एक ही है फिर मैंने लड़की से पूछा कि बेटा आपका क्या नाम है और आपको क्या पसंद है उसने बोला कि सर मेरा नाम इमर्ती है अच्छा मेरी किस्मत इतनी ज़्यादा खराब है एक बार मैं गया सरकारी हॉस्पिटल तो वहां से जब मेरा काम हो गया डाक्टर को दिखा दिया चकप उकप हो गया तो मैं बाहर आया तो एक समोसे का थेला लगा था मैं सोचा कुछ खा पीलू मैंने दो समोसे लिए